कि पूंजीवाद, माफियावाद, फिरौती करने वाला व्यक्ति जो है, और वो वो चलाएगा, वो टिकट दिलवाएगा, उनका टिकट काट दिया गया। उन्होंने क्या मांगा? पूरा जीवन उन्होंने त्याग कर दिया। चौबीस साल हमने अपना जीवन पूरा त्याग कर दिया। आप पूंजीवाद के आगे नतमस्तक होंगे। आप कहेंगे कि हम अल्पसंख्यकों के वोट को और पिछड़े के पिछड़ों का वोट और सवर्णों का वोट हमारे हाथ में है, हम इसको पैसे से खरीद लेंगे। तो सम्मान बेच के राजनीति सुनील पांडे ने। समाजवादी पार्टी के लोग जीतते हैं, उसको बिक जाते हैं। उदाहरण बता रहे हैं आपको, जिला पंचायत में चौदह लोग जीते थे और जिला पंचायत में समाजवादी पार्टी ने चुनाव लड़ाया, कैंडिडेट को मिला चार वोट, तो वो दस लोग कहाँ चले गए? दस लोग बिक गए। यहाँ का, यहाँ के लोग बिकाऊ हैं, यहाँ के लोग बिकते हैं और वही बिकाऊ लोग कुर्ता पहन के आगे आगे समाजवादी पार्टी का झंडा बर्दारी करते हैं। मैं पूछना चाहता हूं, विधान परिषद के चुनाव में समाजवादी पार्टी ने कैंडिडेट खड़ा किया, कैंडिडेट बिका कि नहीं बिका? कौन बिका? और उसके बाद समाजवादी पार्टी के नेताओं पे कार्रवाई हुई, फिर वो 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 कुर्ता पहनकर जो है रहनुमाई कर रहे हैं। तो ये बिकाऊ लोग हैं, ये टिकाऊ लोगों को पसंद नहीं करेंगे। नेता कहते हैं कि हम मिर्जापुर के अल्पसंख्यकों को, पिछड़ों को और सवर्ण समाज को पैसे से खरीद लेंगे। हमको लगता है कि हमारी जनता बिकाऊ नहीं है, हमारी जनता झाड़ू पर अपना अपना मत का दान करके इनको जवाब देगी। मेरे पास जनता की पूंजी है, मेरे पास संघर्षों की पूंजी है। 24 साल संघर्ष किया मैंने मिर्जापुर के आवाम के लिए, मिर्जापुर के सड़कें, बिजली, पानी, आंदोलन, तमाम मुकदमे हमने झेले जो है। जब कहीं पर कोई अत्याचार हुआ होगा तो सुनील पांडे जुबान से नहीं खड़ा रहता है, वहां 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 दमदारी से खड़े होकर जिला प्रशासन के सामने मिर्जापुर की जनता के मान सम्मान की रक्षा और उनके स्वाभिमान के रक्षा का काम करने का काम करता है। आपके दर्शकों के माध्यम से अपील करता हूं कि सुनील कुमार पांडे जो आपका बेटा है, आपके संघर्षों में हमेशा खड़ा रहता है, आपके लिए मरता है, आपके लिए जीता है, आपके लिए जो है दिन भर सोचता है, ऐसे बेटे को इस बार आम आदमी पार्टी झाड़ू चुनाव निशान पर अधिक से अधिक मोहर लगाकर मिर्जापुर की जनता इनको जवाब दे कि मिर्जापुर की जनता बिकाऊ नहीं है, मिर्जापुर की जनता टिकाऊ लोगों को पसंद करती है। और मिर्जापुर की जनता दो हजार पांच, उन्नीस सौ पंचानवे में अरुण अरुण दुबे को निर्दलीय चुनाव जिताकर इतिहास बनाई थी और 2023 में सुनील पांडे को चेयरमैन बन, बनाकर इतिहास बनाने का काम किया।
टीवी हंड्रेड में आपका स्वागत है और मैं वीरेंद्र गुप्ता। जैसा कि आप जानते हैं कि जैसे जैसे नगर पालिका का चुनाव की तिथि नजदीक आ रही है, वैसे वैसे तमाम राजनीतिक गलियारों में हलचल भी जबरदस्त दिखाई दे रहा है। फिलहाल इस वक्त समूचे मिर्जापुर नगर नगर निकाय चुनाव के दौरान जो सर्वाधिक चर्चा लोगों की जुबान पर सुनी जा रही है, वो एकमात्र चर्चा इस वक्त ये है सर्वाधिक रूप से कि आखिर सुनील कुमार पांडे राजनेता के तौर पर जाने जाते हैं, उन्होंने क्यों बगावत की, क्या ऐसी स्थिति परिस्थिति बनी कि समाजवादी पार्टी ने उनको बाहर का रास्ता दिखाया और उनको किस सिचुएशन में आम आदमी पार्टी को भी ज्वाइन करना पड़ा। हमारे साथ सुनील कुमार पांडे जी मौजूद हैं। आज लाखों लोगों का सवाल हम उनसे सीधे जानने का प्रयास करेंगे कि ऐसी कौन सी स्थिति और परिस्थिति उनके सामने आई। सर, आपका बहुत स्वागत है टीवी
नमस्कार, बहुत बहुत धन्यवाद वीरेंद्र जी। और मैं आपके चैनल के सभी दर्शकों को नमस्कार करता हूँ। मैं मिर्ज़ापुर नगर पालिका परिषद के सम्मानित नागरिकों को आपके चैनल के माध्यम से नमस्कार करता हूँ। और ये चुनाव, जैसा आपने कहा कि समाजवादी पार्टी को जो है हमने छोड़कर मैं आम आदमी पार्टी के प्रत्याशी के तौर पर ये चुनाव मैं जो है लड़, लड़ने का निर्णय हुआ, ये निर्णय मेरा नहीं रहा। मैं सात महीने से लगातार मिर्जापुर नगर पालिका परिषद के जो है क्षेत्रों में, वार्डों में, गलियों में घूम रहा हूँ। मिर्जापुर की जनता का ये फरमान है मेरे लिए कि आप चुनाव लड़िए। समाजवादी पार्टी में मैं दो दिन पहले तक था। मैंने, मुझे समाजवादी पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष जी से मैं मिला, सत्रह अठारह दिन में लगातार लखनऊ में रहा और मुझे इस बात का उन्होंने आश्वासन दिया था कि आप जाके चुनाव की तैयारी करिए और आप चुनाव लड़ेंगे। लेकिन मिर्जापुर के लोकल कुछ नेतागण जो है, जिनको मिर्जापुर में अपनी बादशाहत और साम्राज्य बनाए रखना है, तो समाजवादी पार्टी के जो लोकल लीडरशिप है वो नहीं चाहती कि कोई संघर्षशील लीडरशिप यहाँ विकसित हो। और अगर उनको लगा कि अगर हम, हमको चेयरमैन का चुनाव लड़ाएँगे और हमें जनता ने प्यार और सम्मान और अपना मत देकर जिता दिया तो इनकी नेतागिरी की दुकानें बंद हो जाएँगी, तो उस साम्राज्यवाद के आगे हम हार गए, उस पूंजीवाद के आगे हम हार गए। लेकिन हम जनता की अदालत में नहीं हारेंगे। हम समाजवादी पार्टी को और साथ साथ भारतीय जनता पार्टी के जो कुशासन को इस मिर्जापुर नगर पालिका परिषद से समाप्त करने का काम करेंगे।
कुछ ऐसे तमाम फैंस हैं आपके, समर्थक हैं, जो लोग जानते हैं कि आप बहुत ही मुखर वक्ता हैं। और दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि समाजवादी पार्टी की जो नीति रही है, आप एक जिम्मेदार पद पे रहे हैं, जिला उपाध्यक्ष की पद की आपने गरिमा रखी थी। एकाएक ऐसा हुआ क्या कि आप पार्टी को छोड़ देते हैं, आपने इस्तीफा भी लगा दिया और आपको लगता है कि तुरंत आपकी जो मनोवैज्ञानिक स्थिति है, जो एक पॉलिसी थी सपा की, अब आप आम आदमी पार्टी के नीतियों से सीधे इत्तेफाक रखने लगेंगे इतना कम समय में?
देखिए, आपने बिल्कुल सत्य कहा कि मैं लगातार जनता के बीच में जो है समाजवादी पार्टी की नीतियों को लेकर प्रखर और मुखर था और जनता की समस्याओं को लेके समाजवादी पार्टी के बैनर से और अन्य भी सामाजिक संगठन के बैनर से मैं लगातार आंदोलन में रहा। 24 साल हो गया मुझे मिर्जापुर नगर जिले की गली, सड़कें, पानी और भ्रष्टाचार और तमाम मुद्दों पे, बिजली की जब उत्पीड़न हुआ तो कोई नहीं, और जब जब कहीं पर कोई अत्याचार हुआ होगा तो सुनील पांडे जुबान से नहीं खड़ा रहता है, वहाँ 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 दमदारी से खड़े होकर जिला प्रशासन के सामने मिर्जापुर की जनता के मान सम्मान की रक्षा और उनके स्वाभिमान के रक्षा का काम करने का काम करता है। लेकिन ये जो मिर्जापुर के जो नेतागण हैं वो नहीं चाह रहे थे कि कोई मिर्जापुर में लीडरशिप विकसित हो और मैं इस बात को कह सकता हूँ कि आम आदमी पार्टी की जो विचारधारा है, जो हमारे राष्ट्रीय संयोजक अरविंद केजरीवाल जी का जो विजन है, जो दिल्ली में दिखा, जो पंजाब में दिखा और जो पूरे देश में दिखा, आम आदमी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी है और उनका जो विजन है, क्या कारण है कि आम आदमी पार्टी 10 साल में राष्ट्रीय पार्टी हो गई और समाजवादी पार्टी उन्नीस सौ बानवे इक्कीस साल हो गया और समाजवादी पार्टी राष्ट्रीय पार्टी नहीं हो गई? तो ये विजन का अंतर है। जो समाजवादी पार्टी का विजन है वो विजन जाति पर आधारित है और जो अरविंद केजरीवाल का विजन है वो विकास पर आधारित है और विकास के विजन को हमको मिर्जापुर में जो है धरातल पे उतारने के लिए अरविंद केजरीवाल साहब ने कहा है कि जाके चुनाव लड़िए। और मिर्जापुर में जो नगर पालिका परिषद में व्याप्त भ्रष्टाचार है, नगर पालिका परिषद में जो कुरीतियां हैं, जो सड़कें जर्जर हैं, जो भ्रष्टाचार की गंगोत्री बह रही है, उसको समाप्त करने का कार्य जो है सुनील पांडे आप करिए। उनके आदेश पर मैं चुनाव लड़ रहा हूं और मुझे लगता है कि समाजवादी पार्टी से अच्छा विजन अरविंद केजरीवाल जी का है। उनको पूरे देश की जनता सम्मान कर रही है, मान कर रही है और समाजवादी पार्टी तो आप, आपस में लड़ के ये लोग समाप्त हो जाएंगे। आप देखिएगा कुछ दिन के बाद इनकी दशा भी राष्ट्रीय लोकदल और बहुजन समाज पार्टी की तरह होगी।
ये आप शराब दे रहे हैं समाजवादी पार्टी को सीधे तौर पे, लेकिन आपने कहा कि हम पूंजीवाद से हार गए हैं। कहाँ आपको ऐसा लगा कि आप आर्थिक स्थिति से उतने मजबूत नहीं है जो समाजवादी पार्टी में? क्या आपको लगता है कि ये चलता है, ये चलन है?
मैं इस बात को खुले तौर पे कहता हूं कि वास्तव में समाजवादी पार्टी का नाम बदल के पूंजीवादी पार्टी कर देना चाहिए। मैं हार गया पूंजी से, पूंजीवाद से हार गया। मेरे पास जनता की पूंजी है, मेरे पास संघर्षों की पूंजी है। 24 साल संघर्ष किया मैंने मिर्जापुर के आवाम के लिए, मिर्जापुर के सड़कें, बिजली, पानी, आंदोलन, तमाम मुकदमे हमने झेले जो है, हमारे कार्यकर्ताओं ने झेले। मिर्जापुर के लोगों को जब जो है आवाज होता है, कष्ट होता है, कोई भी जाति वर्ग संप्रदाय का व्यक्ति हो, अगर कहीं अन्याय हुआ है तो सुनील पांडे वहां खड़ा रहा है। और ये पूंजी हमारे पास है, हमारे पास हो सकता है धन की पूंजी ना हो, इसीलिए जो है हम पूंजीवाद से हार गए हैं। समाजवादी पार्टी के नेता कहते हैं कि हम मिर्जापुर के अल्पसंख्यकों को, पिछड़ों को और सवर्ण समाज को पैसे से खरीद लेंगे। हमको लगता है कि हमारी जनता बिकाऊ नहीं है, हमारी जनता झाड़ू पर जो है जो है अपना अपना मत का मत का दान करके इनको जवाब देगी तेरह तारीख को।
सुनील पांडे जी, आपको सबसे ज्यादा कष्ट कब हुआ, क्यों कष्ट है, ये भी बताएं।
मैं मैं देखिए, मैं राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव जी के संपर्क में लगातार दो अप्रैल से बना हुआ था। कष्ट मुझे राष्ट्रीय अध्यक्ष अखिलेश यादव से नहीं है, कष्ट मुझे मिर्जापुर के कुछ भ्रष्ट जो है कुछ षड्यंत्रकारी, कुछ बोलने वाले, गलत पिक्चर देने वाले, गलत जो है पिक्चर प्रस्तुत करने वाले उन स्वार्थी नेताओं से था और उन स्वार्थी नेताओं के षड्यंत्र में उन्होंने राष्ट्रीय अध्यक्ष को भी गुमराह कर दिया और उस षड्यंत्र में सारे कार्यकर्ता, हम कर रहे हैं, हमारी आप बात कर रहे हैं, सभासदों की टिकट में देख लीजिए, समाजवादी पार्टी का संगठन है कहाँ, आप बताइए। मैं आपको बताऊँ कि 12 वार्डों में इनके पास एक एक कैंडिडेट सभासद का आवेदन करने वाले।
नहीं, आज भी 18 कैंडिडेट्स समाजवादी पार्टी के हैं, आप 36 वार्ड है और लगभग 18 के आसपास वार्ड में सपा का अभी भी कैंडिडेट विजयी है वर्तमान समय में भी।
अब वैसे ही आप कह लीजिए चौदह चौदह आप आप चौदह कैंडिडेट जो है समाजवादी पार्टी के सभासद के जीते थे। समाजवादी पार्टी के लोग जीतते हैं, उसको बिक जाते हैं। उदाहरण बता रहे हैं आपको, जिला पंचायत में चौदह लोग जीते थे और जिला पंचायत में समाजवादी पार्टी ने चुनाव लड़ाया, कैंडिडेट को मिला चार वोट, तो वो दस लोग कहाँ चले गए? दस लोग बिक गए। यहाँ का, यहाँ के लोग बिकाऊ हैं, यहाँ के लोग बिकते हैं और वही बिकाऊ लोग कुर्ता पहन के आगे आगे समाजवादी पार्टी का झंडा बर्दारी करते हैं। मैं पूछना चाहता हूँ, विधान परिषद के चुनाव में समाजवादी पार्टी ने कैंडिडेट खड़ा किया, कैंडिडेट बिका कि नहीं बिका? कौन बिका? और उसके बाद समाजवादी पार्टी के नेताओं पे कार्रवाई हुई, फिर वो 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 कुर्ता पहनकर जो है रहनुमाई कर रहे हैं। तो ये बिकाऊ लोग हैं, ये टिकाऊ लोगों को पसंद नहीं करेंगे।
बहुत बड़ा आपका आरोप भी है और साथ में तमाम ऐसे रिकॉर्ड्स भी हैं कि समाजवादी पार्टी के कैंडिडेट्स अल्टीमेटली क्यों नहीं समाजवादी पार्टियों की नीतियों के मुताबिक डटे रहते हैं। चुनाव मैदान से भाग जाने का भी इतिहास रहा है समाजवादी पार्टी।
बिल्कुल, आप आप देखिए पिछले चुनाव में, पिछले चुनाव में
अच्छा, एक चीज और लोग जानना चाहते हैं, बहुत कड़ा सवाल है कि आपको जब आपके मुताबिक चुनाव मैदान में अभ्यर्थी नहीं बनाया जाता तो आप पार्टी छोड़ देते हैं। आपने कांग्रेस भी इसीलिए छोड़ा, आप सपा भी इसीलिए छोड़ रहे हैं। क्या ये सही बात है कि आप आ, आपको सिर्फ और सिर्फ चुनाव का टिकट चाहिए?
चुनाव का कोई टिकट का मामला नहीं रहता है। मैं उन्नीस सौ सत्तानवे में भारतीय छात्र संघ उत्तर प्रदेश का प्रदेश अध्यक्ष बना। 2007 में मैं भारतीय छात्र संघ भारत का राजनीतिक दल था, उसका राष्ट्रीय अध्यक्ष बना, चुनाव लड़ा। मैं चुनाव लड़ा, मुझे चुनाव का अनुभव नहीं था, मैं हार गया। 2010 में जो है मैं राहुल गांधी जी जो कांग्रेस पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष थे, उनके निवेदन पर, उनके आग्रह पर मैं कांग्रेस पार्टी में गया। तो कांग्रेस पार्टी में गया, बारह का चुनाव मैं नहीं लड़ा, सत्रह का विधानसभा नहीं लड़ा, मैंने मांगा नहीं दिया, नहीं लड़ा। जो है सत्रह के नगर पालिका परिषद के चुनाव में उन्होंने हमको टिकट दिया था, राज बब्बर जी प्रदेश अध्यक्ष थे। इन वक्त में ये फिर मिर्जापुर के जो कांग्रेस पार्टी के मठाधीश थे फिर आ गए और फिर उन्होंने सुनील पांडे आगे ना बढ़ जाए इसलिए सुनील पांडे को खत्म करूँ, और उन्होंने हम, हमारा तो अपमान किया ही, हमारे कार्यकर्ताओं जनता का अपमान किया, उनका टिकट काटा। और उस टिकट काटने का आक्रोश था कि आपने अगर निष्ठावान कार्यकर्ताओं को टिकट नहीं दिया आपने जो संघर्ष करके एफआईआर झेल रहा है, जो आंदोलन कर रहा है, जो धूप छाए में आपके लिए मेहनत कर रहा है, और आप पैसे वालों को टिकट देंगे तो वह सम्मान की लड़ाई है। और जहाँ सम्मान नहीं, वहाँ सुनील पांडे नहीं, वहाँ सुनील पांडे का एक भी कार्यकर्ता नहीं, वहाँ जनता भी नहीं। कांग्रेस के हस्त्र देख लीजिए, कांग्रेस खत्म हो गई। मैं समाजवादी पार्टी में गया सत्रह में, चुनाव लड़ रहे थे अशोक केसरवानी, मैंने टिकट तो मांगा नहीं, मैंने अशोक केसरवानी जी के लिए प्रचार किया। अशोक केसरवानी, मैंने चार वार्ड जो भारतीय जनता पार्टी के वार्ड थे, घंटाघर जो है इमलाहा, तमाम वार्ड जहां विरोध था, वो उस, उन, उन वार्डों में मैंने दिन रात मेहनत करके जहां मेरा प्रभाव था, जहां बीजेपी के अलावा कोई जीतता नहीं था, वहां समाजवादी पार्टी को जिताने का काम किया। फिर उन्नीस के चुनाव में मैंने टिकट नहीं मांगा, बाईस के चुनाव में मैंने टिकट मांगा था विधानसभा के चुनाव में, मुझे नहीं दिया, लेकिन मैंने कैलाशनाथ चौरसिया का प्रचार किया और उनको जिताने का, जिताने के लिए काम किया। लेकिन अगर जनता ने उनको नहीं दिया तो इसमें सुनील पांडे का कोई अपराध नहीं है।
ठीक बात है। सब कुछ न्यौछावर कर देने के बाद आप समाजवादी पार्टी में फाइनली स्टेज पे आप एक सच्चे कार्यकर्ता के रूप में आपको लोगों ने देखा भी है। आपने सब कुछ न्यौछावर किया, तन मन धन जो भी आपके पास शक्ति थी, ऐसा प्रतीत हो रहा था कि ये आपका अंतिम पड़ाव है, आप समाजवादी पार्टी में ही जिएंगे और समाजवादी पार्टी में ही आप बलिदान भी होंगे, ऐसे ऐसा लोग कह रहे थे आपकी प्रतिभा और आपकी इच्छा शक्ति को देखते हुए। लेकिन फिर वही सवाल खड़ा होता है कि आम आदमी पार्टी में आप एक दिन में आते हैं और आपको टिकट मिल जाता है, क्या आपको ऐसा नहीं लगता कि आम आदमी पार्टी के अंदर भी यही सवाल उठ रहा होगा कि हम इतने दिन से काम कर रहे हैं और आज बाहरी आके तुरंत टिकट पा गया?
देखिए, मैं आपको बता दूं, आम आदमी पार्टी, समाजवादी पार्टी में भी मैंने पूरी निष्ठा से काम किया, लेकिन अगर आप कार्यकर्ताओं का अपमान करेंगे, आप पूंजीवाद के आगे नतमस्तक होंगे, आप कहेंगे कि हम अल्पसंख्यकों के वोट को और पिछड़े के पिछड़ों का वोट और सवर्णों का वोट हमारे हाथ में है, हम इसको पैसे से खरीद लेंगे, तो सम्मान बेच के राजनीति सुनील पांडे नहीं।
ठीक है सुनील जी, एक अंतिम सवाल आपसे। कयास ये लगाए जा रहे हैं कि जिन लोगों को आपने समाजवादी पार्टी में स्थान दिलाया, पहचान दिलाया, आज वही लोग आपका खिलाफत कर रहे हैं, क्या ये सही बात है?
देखिए, अभी कल एक वक्तव्य एक माननीय जो है नेता का मैंने सुना। माननीय नेताजी को मैं बताना चाहता हूं, उन्होंने कहा कि मेरे में योग्य, योग्यता जो है नहीं है, इसलिए समाजवादी पार्टी ने टिकट नहीं दिया। तो जो डेढ़ महीने से आए हैं उनमें कौन सी योग्यता है बताने का कष्ट करें, और मुझे ये भी बताने का कष्ट करें कि उन्होंने कौन सा समाजवादी पार्टी में आंदोलन का इतिहास रचा है। मेरा तो 24 साल का इतिहास है, आप मांगेंगे तो मैं अपने इतिहास को आपको दिखाने का काम करूंगा। लेकिन ये डेढ़ महीने में जिनको आज तक कोई नहीं जान पाया कि वो कब शामिल हुए, किस नेता ने शामिल कराया, कौन सा प्रेस कॉन्फ्रेंस में शामिल हुए, राष्ट्रीय अध्यक्ष ने शामिल कराया कि प्रदेश अध्यक्ष ने शामिल कराया, हाँ, जिसका शामिल होने का आता पता नहीं है, वो निष्ठावान और जो सात साल से समाजवादी पार्टी के लिए जान दे रहा था, क्षेत्रों में घूम रहा था, वार्डों में घूम रहा था, वो जो है योग्य नहीं है। ये पैमाना जो है इन लोगों को के लिए पैमाना होगा, हमारे लिए नहीं होगा।
ठीक
समाजवादी पार्टी के लिए एक बात और कहना चाहता हूँ। <coughs> महाभारत का एक प्रसंग, महाभारत के एक प्रसंग का नाम लूँगा। जो है शकुनी एक, एक महाभारत का एक जो है किरदार था। समाजवादी पार्टी के मिर्जापुर के नेता शकुनी है। धृतराष्ट्र आंख में पट्टी बांधे हुए हैं और शकुनियों ने षड्यंत्र करके सर्वनाश कर दिया, पूरा जो है महाभारत का चैप्टर खत्म कर दिया। ऐसे आप देखेंगे इन शकुनियों ने मिलकर जो है समाजवादी पार्टी को भी समाप्त करने का षड्यंत्र कर दिए, कर दिया जो है।
ठीक है सुनील पांडे जी, भारतीय जनता पार्टी ने मनोज श्रीवास्तव को टिकट न देकर आपके नजरिया में अब यहाँ की राजनीति आपको क्या लगता है, क्या दिशा आपको लग रहा है?
देखिए, मनोज श्रीवास्तव मेरे बड़े भाई हैं, जो उनका कष्ट वो मेरा कष्ट, जो वो झेले वही मैंने झेला। क्या बोल रहे हैं वो, क्या बोल रहे हैं वो? कह रहे हैं कि पूंजीवाद, माफियावाद, फिरौती करने वाला व्यक्ति जो है और वो वो चलाएगा, वो टिकट दिलवाएगा, उनका टिकट काट दिया गया। उन्होंने क्या मांगा? पूरा जीवन उन्होंने त्याग कर दिया। चौबीस साल हमने अपना जीवन पूरा त्याग कर दिया। क्या मांगा हमने? अपने कद के मुताबिक जो है नगर पालिका का जो है एक सीट अगर मांग लिया तो आप नहीं दोगे जो है।
ठीक है, ठीक है। आ, तमाम लाखों लोग आपको सुन रहे हैं, क्या अपील करेंगे हमारे दर्शकों से, आप क्या कहना चाहेंगे?
मैं आपके दर्शकों के माध्यम से अपील करता हूँ कि सुनील कुमार पांडे जो आपका बेटा है, आपके संघर्षों में हमेशा खड़ा रहता है, आपके लिए मरता है, आपके लिए जीता है, आपके लिए जो है दिन भर सोचता है, ऐसे बेटे को इस बार आम आदमी पार्टी झाड़ू चुनाव निशान पर अधिक से अधिक मोहर लगाकर मिर्जापुर की जनता इनको जवाब दे कि मिर्जापुर की जनता बिकाऊ नहीं है, मिर्जापुर की जनता टिकाऊ लोगों को पसंद करती है। और मिर्जापुर की जनता दो हजार पाँच, उन्नीस सौ पंचानवे में अरुण, अरुण दुबे को निर्दलीय चुनाव जिताकर इतिहास बनाई थी और 2023 में सुनील पांडे को चेयरमैन बन, बनाकर इतिहास बनाने का काम करेंगे।
बहुत बहुत धन्यवाद सर, आपने हमसे बात किया, बहुत वक्त दिया।
बहुत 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 धन्यवाद आपको, बहुत बहुत।
तो आपने देखा कि जिस तरीके से समाजवादी पार्टी में आज खलबली मची है, अगर तो सुनील पांडे को लेके जिस तरीके से तमाम बेबाकी से राय और आम जनमानस में जो चलन हो गया है, जो सुना जा रहा है, वो निश्चित रूप से नगर पालिका चुनाव को और भी इंटरेस्टेड कर दिया है। देखना बड़ा दिलचस्प होगा कि इस बार मतदाता क्या पारंपरिक तरीके से ही अपने मतों का प्रयोग करेंगे या यहाँ के स्थानीय मुद्दों के अलावा प्रतिनिधियों का भी चयन करेंगे। मिर्जापुर से टीवी हंड्रेड के लिए वीरेंद्र गुप्ता की रिपोर्ट।